Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं कच्चे आम की बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो आपको और आपके फैमिली को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो इसके लिए मैं तीन कच्चे आम ली हूँ। तो सबसे पहले आम का छिलका निकाल लेंगे, ये देखिए। तो इसी तरह से सभी आम को छील लेंगे। फ्रेंड्स, कच्चे आम की तो आपने अनेकों रेसिपीज़ खाए होंगे, बनाए होंगे, पर आज मैं आपके लिए जो रेसिपीज़ लेकर के आई हूँ, इसको एक बार बनाने के बाद ना बार बार आप इसे बनाएंगे और उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो सभी आम को छील करके मैं इनको अच्छे से धो ली हूँ। अब हम इनको एक सूती कपड़ा पर ऐसे रखेंगे और इनका सारा पानी ऐसे सुखा लेंगे। इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। तो आम को ऐसे रब करते हुए अच्छे से पोंछ लेंगे ताकि इनमें बिल्कुल भी पानी ना रहे। इसी तरह से मैं तीनों आम को पोंछ ली हूँ, ये देखिए। अब हम इनको ग्रेट कर लेंगे। तो आम को हम इस तरह के छोटे जाली वाले ग्रेटर से ग्रेट नहीं करेंगे, इससे जो आम के लच्छे बनेंगे एकदम छोटे-छोटे बनेंगे। तब हम क्या करेंगे, ऐसे बड़े जाली वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। तो एक एक करके आम लेंगे और इस तरह से बहुत ही केयरफुली ग्रेट कर लेंगे। ये बहुत ही ईजिली ग्रेट हो जाते हैं और इनके लच्छे बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। ये देखिए, इनके लच्छे कितने लंबे लंबे दिख रहे हैं ना। तो इसलिए बड़े जाली वाले ग्रेटर से ग्रेट करने से लच्छे बहुत ही खूबसूरत लंबे बनते हैं। इसी तरह से मैं सभी आम को ग्रेट कर ली हूँ। और ये देखिए गुठलियों की हालत, आम का पूरा पल्प निकाल ली हूँ और गुठलियाँ ये रहीं। अब हम चूल्हे पर रख देंगे कढ़ाई और इसमें डाल देंगे ग्रेट किया हुआ आम। अभी गैस ऑन नहीं करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कप गुड़ और साथ ही में डाल देंगे आधा कप चीनी। अब हम गैस ऑन कर लेंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। अब इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो सिर्फ गुड़ से भी बना सकते हैं या फिर सिर्फ चीनी से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसमें दोनों का इस्तेमाल कर रही हूँ। इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, इनका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। लो फ्लेम पर इनको ढक करके दस से बारह मिनट तक पकाएंगे, जब तक कि चीनी और गुड़ मेल्ट नहीं हो जाते। बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके चलाते रहेंगे। तो दस से बारह मिनट हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, चीनी और गुड़ बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गए हैं। तो अगर आप इनको ज़्यादा दिनों तक के लिए स्टोर करके रखना चाहते हैं ना, तो इनको बहुत ही पेशेंस के साथ पकाइएगा, हड़बड़ी ना करें, नहीं तो ये अच्छे से कुक नहीं होंगे और ज़्यादा दिनों तक टिकेंगे नहीं। तो इसलिए इनको बहुत ही केयरफुली ध्यान से लो फ्लेम पर ही पकाएं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन्हीं मसालों से ये इतना टेस्टी बनते हैं ना कि जिनको भी इस तरह से बना करके खिलाएंगे सब लोग आपसे बार-बार डिमांड करेंगे बनवाने के लिए। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला दिए। अब हम फिर से ढक करके दस से पंद्रह मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम पर।
तो 10 से 15 मिनट हो गए मुझे इनको पकाते हुए लो फ्लेम पर। एक बार और इनको अच्छे से ऐसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और इस बात का ध्यान रखिए फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम हाई या मीडियम नहीं करिएगा, नहीं तो ये जल जाएंगे और अच्छे से कुक नहीं होंगे। तो इनको एक बार और अच्छे से मिला लेंगे। अब हम फिर से ढक करके पाँच मिनट तक पकने देंगे। तो पाँच मिनट और हो गए मुझे इनको पकाते हुए और ये बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। आप इनकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कैसी होनी चाहिए। तो बस अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। पूरे प्रोसेस में गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है और इनको पकाने में लगभग 35 से 40 मिनट तक लग जाएंगे। तो अब हम इनको निकाल लेंगे और इनको ठंडा कर लेंगे। और हमारी बहुत ही टेस्टी खट्टी मीठी चटपटी, आप इसे चटनी बोले या फिर मैंगो जैम भी बोल सकते हैं, बन के रेडी है। आप इसे रोटी, पराठा या पूरी के साथ सर्व करिए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटी लगती है। आप इसे फ्रीज में रख करके दो हफ्ते के लिए आराम से खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं ना तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी और बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।